जय माता जी। अब हम बात करते हैं मकर लगन मकर लगन वालों की। मकर लगन वालों के लिए कैसा रहेगा नववर्ष 2017। जैसा कि आपको पहले भी बताया गया है, हर वीडियो में मैं ये बात बता रही हूँ कि इस वर्ष फल के प्रभाव को समझने के लिए आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाया गया है। आप सब उसे एक बार जरूर सुने ताकि यह गोचर, यह ग्रहों का गोचर आपके जीवन में कैसा प्रभाव डालेगा, इसको आप किस तरह से समझ सकें वो उसमें बताया गया है। क्योंकि आप अब तक राशि अनुसार सुनते आए थे, अपने तिथि के अकॉर्डिंग आप सुनते आए थे, तो ये जो प्रभाव हम बता रहे हैं ये हमने वैसे नहीं बनाया है, ये हमने लगन की राशि के अनुसार आपको बताया है। इसको समझने के लिए आप सब उस वीडियो को एक बार सुने और फिर इसको सुने। अब हम बात करते हैं मकर लगन वालों के लिए कैसा रहेगा नववर्ष 2017। सबसे पहले हम लेते हैं स्वास्थ्य को। मकर लगन का जो स्वामी है वो शनि ही है, जो कि राशि परिवर्तन कर रहा है इस वर्ष, और वर्ष के आरंभ से ही ये राशि परिवर्तन करते हुए द्वादश स्थान पर आने वाले हैं। तो स्वास्थ्य के लिए समय कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। गुरु द्वादश भाव स्वामी हो, लगन पर पहले ही दृष्टि डाले हुए है और राहु अष्टम में हो, फिर से द्वादश पर ही नजर रखे है। तो ये कह सकते हैं कि इस वर्ष इस वर्ष स्वास्थ्य को लेकर आपको समस्याएं बन सकती हैं। पेट के संबंधित, पाचन संबंधित, हृदय संबंधित रोग इस वर्ष आपको परेशान कर सकते हैं। यदि कुंडली में भी लगन की स्थिति सही नहीं है और आपका लग्नेश भी पीड़ित है और शनि आपका पहले से ही पीड़ित है और दशा भी अनुकूल ना चल रही हो, तो विशेष सावधानी आपको इस वर्ष बरतनी चाहिए। और पहले की जो शारीरिक समस्याएं आपकी हैं उनमें भी आपको परहेज करते हुए चलना चाहिए, नहीं तो ये जो वर्ष है ये आपका हॉस्पिटल का चक्कर भी लगवा सकता है। कुछ ऐसी स्थितियां आपकी बन सकती हैं कि आपको डॉक्टर्स के पास बार बार चक्कर काटना पड़े। रोग के बिगड़ने के हालात इस वर्ष बार बार बन सकते हैं। यदि आपके हाथ में शनि पर्वत की स्थिति में खराबी है तो भी आप सतर्क रहें और कुंडली विश्लेषण करवा के उपाय जरूर करें। अब हम व्यापार और नौकरी की बात करते हैं तो कैसा रहेगा उनके लिए ये वर्ष। तो व्यापार वर्ग के लिए इस वर्ष फायदा रह सकता है। वर्ष के मध्य के बाद इनके कार्यों में अचानक से कुछ रुकावटें आएंगी। कार्यस्थल पर कर्मचारियों के बीच भी कुछ समस्याएं इनको उत्पन्न होने के योग नजर आ रहे हैं। इस वर्ष जो धनेश है शनि, वो द्वादश भाव में रहेंगे, जो कि व्यय का भी स्थान है और विदेश का भी स्थान है। इसलिए यदि आपकी कुंडली में विदेश से ही जुड़े कार्य हैं या विदेश से लाभ प्राप्ति के योग हैं या आप ऐसा कार्य करते हैं जिससे आप विदेश से जुड़ के करते हैं, तो आपके लिए यह वर्ष लाभप्रद रहने वाला है। परंतु यदि ऐसा नहीं है और आप सामान्य यहीं पे रह के कार्य कर रहे हैं तो आपके कार्यों में कुछ परेशानियां इस वर्ष आ सकती हैं। वर्ष के मध्य से जो राहु केतु का गोचर बदलेगा उसके प्रभाववश यह परेशानियां आपकी अधिक बढ़ सकती हैं। यदि आप साझेदारी से जुड़े हैं तो इस वर्ष विशेष रूप से सावधानी बरतें। ऐसे में राहु की दशा से अगर आप प्रभावित हैं और कुंडली में भी आपके राहु की स्थिति अच्छी नहीं है तो आपको भारी नुकसान इस वर्ष उठाना पड़ सकता है। जो लोग नौकरी से जुड़े हैं उनके लिए ये वर्ष मिले जुले प्रभाव देने वाला रहेगा। भागदौड़ और तनाव तो इनके लिए भी रहेगी, परंतु फिर भी इनको लाभ रहेगा और बीच बीच में कुछ कामों में इनको नया सीखने और नया करने का मौका इस वर्ष मिलेगा और उन विशेष कार्यों से इनको लाभ प्राप्त होगा। धन की और आय की अगर हम बात करते हैं मकर लगन वालों के लिए, तो ये वर्ष आरंभ से ही धन के स्वामी होकर जो शनि है इस वर्ष वह स्थान पर चले जाएंगे, जिसे धन संबंधी इनको समस्या रहेगी। धन खर्च होगा, अपव्यय होगा और बिना कार, बिना किसी जरूरी कार्य के खर्च होगा। यहाँ मैं फिर से बताना चाहूंगी कि यदि आप विदेश से जुड़े हैं या आपका कार्य वहां से जुड़ा है तो आपको लाभ प्राप्ति होगी, नहीं तो आपको समस्याएं ही आएंगी धन से लेके। यदि विदेश से जुड़े हैं तो आपके लिए नया कार्य करने के योग बनेंगे और धन अगर आपका खर्च भी होगा तो अच्छे कार्य में खर्च होगा, जिससे आपको आगे लाभ मिलेगा। अन्यथा जो विदेश से जुड़े कार्य नहीं है उनके लिए धन को संचय करने का यह वर्ष नहीं है, इसलिए अपने पैसों को लेके इस वर्ष ये जोखिम ना उठाएं। बिना सोचे अपने पैसों को कहीं भी लगाने का जोखिम आप इस वर्ष ना उठाएं और सोच समझकर धन का प्रयोग करें। आय होकर भी धन तो आपका इस वर्ष खर्च अधिक होने ही वाला है, इसलिए धन के कार्यों को लेकर सतर्क रहें। प्रेम संबंध की अगर हम बात करते हैं तो ये वर्ष मिले जुले प्रभाव का रहेगा। वर्ष के मध्य तक तो फिर भी कुछ समय ठीक रह सकता है, परंतु जून के बाद जो है वर्ष के मध्य समय से लेके तनाव बढ़ेगा, वाद विवाद होगा, आपसी रिश्ते के टूटने की स्थितियां तक इस वर्ष आपकी बनती नजर आ रही हैं। क्योंकि मकर लगन वालों की जो स्वभाव है वो भी इस वर्ष कुछ बिगड़ने वाला है। जल्दबाजी में, आक्रोश में, उत्तेजना में ही रहने वाले हैं।
बार बार आपके लिए स्थितियां बनेंगी कि क्रोध और वाणी पर संयम ना रहे, इस प्रकार की आपको समस्या आ सकती है। विवाहित लोगों की अगर बात करते हैं हम तो उनके लिए भी जून के बाद का समय अच्छा नहीं रहने वाला और इनको समस्याएं आ सकती हैं। आपसी संबंधों में आपस में गलत फहमियां इनकी पैदा होंगी और अहम का टकराव हो सकता है। यदि कुंडली में वैवाहिक स्थिति अच्छी नहीं है तो अपने हाथों में भी चंद्र पर्वत देखें, यदि उस पर भी दुष्प्रभाव है तो तो विशेष रूप से ध्यान करें इस ओर। अगर चंद्र पर्वत पर काले धब्बे और जाल बनता नजर आ रहा है, चंद्र पर्वत दबा हुआ है, उस पर कांटे और लाइनें बन रही हैं बहुत ज्यादा, तो आपको विशेष रूप से इसकी ओर ध्यान देना होगा। राहु के उपाय जरूर करें और अपनी वाणी पर, अपने क्रोध पर संयम रखें और नियंत्रण रख के चलें। शिक्षा की यदि बात करें तो यह वर्ष मिले जुले प्रभाव देने वाला रहेगा। बहुत अच्छा तो इस वर्ष को शिक्षा के मामले में भी हम नहीं कह सकते, फिर भी वर्ष जो है मध्य तक आपको मौका मिलेगा कि आप अपने कार्यों को अच्छे से लग के पूरा कर सकें, परंतु कुछ शारीरिक कष्ट जो है वो आपकी शिक्षा के कार्यों में अवरोध की स्थितियां पैदा करेगा। वर्ष के मध्य तक शिक्षा के बीच में इस कारण से भी रुकावटें आ सकती हैं और कुछ मानसिक स्थिति भी आपकी डामाडोल रहेगी, मन की एकाग्रता में भी आपको समस्या रहेगी, तो कुछ मिला जुला सा ही समय आपके लिए रहने वाला है। यदि फिर भी समस्याएं अधिक आए तो अपनी कुंडली के अनुसार आप उपाय करें। संतान पक्ष की अगर हम बात करते हैं तो संतान के स्वास्थ्य को लेकर आपको चिंता और परेशानी इस वर्ष रह सकती है और धन का अपव्यय भी इन कार्यों में लग सकता है। हॉस्पिटल और डॉक्टरों के चक्कर में इस वर्ष आपका जो है धन व्यय होने की संभावनाएं इस क्षेत्र में भी संतान पक्ष को लेकर भी बन रही हैं। गर्भवती स्त्रियां यदि हैं और उनका मकर लगन है, यदि मकर लगन वालों के लिए अगर गर्भवती स्त्रियां हैं तो वो सतर्क रहें कि इस वर्ष कुंडली के अनुसार भी अगर उनको राहु केतु की कुछ समस्या ग्रहों की आ रही है तो शांति अवश्य करवा ले। राहु केतु के गोचर प्रभाववश उनको कष्ट हो सकता है, उनके आने वाली संतान को कुछ कष्ट होने की संभावनाएं दिख रही हैं, इसके लिए उनको उपाय जरूर करवाने चाहिए। और अगर हम मकर लगन वालों के लिए उपायों की मकर लगन वालों के लिए उपायों की बात करते हैं तो सभी लोग क्या उपाय कर सकते हैं वो देख लेते हैं। उपाय के तौर पर सभी के लिए रुद्राभिषेक करवाना अच्छा रहेगा। जब भी आपको मौका लगे, जिस तरह भी आपकी सुविधा हो सके, तो कोशिश करें कि अधिक से अधिक रुद्राभिषेक इस वर्ष आप करवाते रहें। चाहे तो आप मासिक शिवरात्रि पर रुद्राभिषेक करवा सकते हैं। अगर आप इतना नहीं करवा सकते, आप दो तीन महीने के गैप पे रुद्राभिषेक करवा सकते हैं तो वैसे करवाएं, पर रुद्राभिषेक इस वर्ष जरूर करवाएं, ये आपको काफी समस्याओं से राहत देगा। और गरीब बच्चों की सेवा और सहायता करें, मछलियों को, चींटियों को भोजन दें, पीपल के वृक्ष लगाएं और उनकी सेवा करें। तो ये थे उपाय मकर लगन वालों के लिए। यदि आप लोग अपनी कुंडली के अनुसार इन ग्रहों के प्रभाव को जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपनी कुंडली का अलग से विश्लेषण करवाना चाहिए, क्योंकि ये जो हम प्रभाव बताते हैं ये सामान्य तौर पर दिया गया प्रभाव होता है, यह आपकी कुंडली को पूरी तरह से नहीं बताता। आपकी कुंडली में ग्रहों की क्या स्थिति है, नवमांश में क्या स्थिति है, आपकी कौन सी दशा चल रही है, यह सब जानकर ही आपके लिए वर्ष को अच्छे से समझा जा सकता है। वर्ष का कैसा प्रभाव रहेगा ये आपकी कुंडली के अनुसार अच्छे से जाना जा सकता है। तो यदि आप अपनी कुंडली का हमसे विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर से हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। समय देने के लिए धन्यवाद। जय माता जी।